So Hello Everybody, कैसे हो आप सभी I Hope कि आप एकदम मस्त होगे तो Friends, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप Free में Amplify Board को कहां से यानि किस चीज़ से निकाल सकते हो और अगर आपके पास वो चीज़ नहीं है तो हम आपको ये भी बताने वाले हैं किसे आप 5-200 रुपए में कहां से खरीज सकते हो और इसकी टेस्टिंग भी हम अपनी वीडियो में दिखाने वाले हैं कि इससे हम कितनी स्पीकर और कितनी इंची तक के स्पीकर को बज़ा सकते हैं तो फ्रेंट्स वीडियो को कम्प्लीट वाच करना चली फर अपनी वीडियो में चलते हैं तो फ्रेंट्स आज के इस जमाने में ऐसा कोई भी घर नहीं होगा जिसमें कि टीवी ना हो और अगर टीवी होगी तो उसे चलाने के लिए डीबीडी प्लेयर या सेटप बोक्स तो जरूर होंगे और ये दोनों होंगे तो खराब भी होते होंगे जो कि फ्रेंट्स हम रिपेर करने जाते हैं और कई बार क्या होता है कि ये पूरी तरीके से खराब हो जाता है और रिपेर नहीं होता और हम नया सेटप बोक्स ले लेते हैं और पुराने वाले को या तो कबारे वाले को दे देते हैं या फेक देते हैं लेकिन फ्रेंट्स हमें ऐसा कुछ भी नहीं करना है तो मैं आपको बता दूँ कि या तो इसका power supply खराब होता है या इसका card खराब होता है और कभी कभी क्या होता है कि ये दोनों ही खराब हो जाते हैं और हमारे इस setup box के ये दोनों ही खराब है और तीसरा दिया है ये छोटा सा amplifier board जो कि फ्रेंट्स कभी खराब नहीं होता बहुती कम चांस होते है इसके खराब होने के और दो या तीन वार और होते हैं जो कि फ्रेंट्स card से connect होते हैं ये audio input के लिए हैं तो फ्रेंट्स इसके बाद इस amplifier board को अपने इस setup box से 5 की मदब से निकाल लेना जो कि netball से कसा रहता और हाँ फ्रेंट्स अगर आपके पास एक खराब setup box नहीं है तो जहाँ पर ये setup box रिपेर होते हैं वहाँ पर आपको जाना है और उसके पास काफी सारे ये खराब setup box पड़े रहते हैं जो कि उसके कोई की काम के नहीं रहते हैं उसे आप 5 या 10 रुपे दे देना वह आपको निकाल करके दे देगा तो फ्रेंट्स आप देख से तो हमने amplifier board को निकाल लिया और इसी तरीके से हमने एक और amplifier board को निकाला जो कि फ्रेंट्स दोनों ही same है और ये दूसरी वाले को फ्रेंट्स हमने DVD player से निकाला और दोनों है एक ही जैसा work करते हैं तो फ्रेंट्स दोनों मैंसे हम किसी एक की testing आपको अच्छे से समझा दूं जो कि यह दोनों वार दिये गए यह फाइब बॉल्ड पावर देने के लिए और जो इसका रेड़ वाला वार है वह पॉजिटिफ हो और यलू वाला वार है और नेगेटिव वार हो और यह तिनों वार फ्रेंट्स स्पीकर के लिए जो इसका वाला वायर हो ग्राउंड है और इसी प्रकार से दो और वायर थे जो कुछ इस टाइब से कनेक्ट थे यह फ्रेंट्स आडियो इंपुट के लिए हैं तो सबसे पहले हमें क्या करना कि हैं सोल्टर आयरें की मंदा से इन सभी वायर को रिमॉब कर दे रहे हैं जो कि पॉजिटिव पॉइंट से कनेक्ट कर देना और जो बलेक वाला वायर है उसे नेगटिव वाले पॉइंट से कनेक्ट कर देना कुछ इस टाइब से और इसके बाद हम ले रहे हैं यह तीन वायर और इन तीन वायर को जो इस पीकर के वायर कनेक्ट थे उसकी जगा हमने इन और यह प्र रेड़ वायर है को और ग्रांड वायर है और फिर हम ले रहे हैं एकाड्या ओक्स केबल और इसमें में भी फिरेंट तीन वायर दिये गए है और जो ग्रीन और ब्लेक वायर है इन दोनों वायर को आपस में कनец कर देंगा और connect करने के बाद जो फ्रेंड्स amplifier Board में जो audio के लिए दो वार कनेक्ट थे उसकी जगा हमें क्या करना है इन दोनों वार को soltering RN की मदद से soltering कर देना तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो कि हमने सभी वार को अच्छी तरी के से soltering कर दिया और इसके बाद हम ले रहें ये दो दो इंची के दो स्पीकर और इन दोनों स्पीकर को क्या करना है कि फ्रेंट्स जो स्पीकर के लिए तीन वार निकालेते तीन वार से कनेट कर देना है तो फ्रेंट्स आप देख सकते हैं हमने कनेट कर दिया जो red वाला wire है इसे हमने दोनों speaker से connect कर दिया और जो green और blue वाला wire है उसे हमने दोनों speaker के एक एक पॉइंट से connect कर दिया है और इसके बाद जो friend data cable है इसे के करना कि अपने mobile charger से connect कर देना और mobile charger को board में लगा देना है और friends on and switch को भी on कर देना जो friend five board हमारा charger निकालता है और जो friend audio aux के बाल है इसे अपने mobile से connect कर देना और friend हम song को चालू कर दे रहे हैं तो friends हमें एक speaker को निकाल दे रहे हैं और इसकी जगा हम ये 6 ng के speaker को connect कर दे रहे हैं और फिर इसे बजा करके देखते हैं कि ये कैसा work करता है तो friends आपने देखा कि जो हमारा amplifier board है कितना powerful है और ये 6 ng तक के speaker को कितनी अच्छी तरीके से बजा दे रहा है तो fans अगर हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक like जरूर कर देना तो चलिए फर अगली वीडियो मिलते तब तक के लिए जहन जभारत